दिल्ले पुलिस के सीमा पूरी थाने के एक कॉंस्टेबल ने दूसरे कॉंस्टेबल को गोली मार दी आपको बता दे कि बीती राद 11 बजे के आसपास दोनों के बीच अना अचानक किसी बात को लेकर हिंसक जड़प हो गई थी और गुस्से में आकर सिपाही रविंद्र ने साथी सिपाही आमोद के सीने पर पिस्टल से गोली मार दी घायल का अभी तक अस्पताल मेला चल रहा है और आरोपी सिपाही को हिरासत में लिया गया है